हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों आज हम डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व करना सीखेंगे और तुम्हें ध्यान होगा हमने पहले डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना सीखा, आज सीखेंगे हम सॉल्यूशन। लेकिन पहले हम बात करते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्यूशन कितने टाइप के होते हैं। ठीक है, फिलहाल तो मैं दो टाइप के बताऊंगा, लेकिन बाद में हम जब दो सौ आगे बढ़ जाएंगे तब तीसरी टाइप बताऊंगा। फिलहाल हम बात करते हैं सॉल्यूशन की। देखिए मैंने तुम्हें स्टार्ट होगा y equal to m x, याद होगा तुम्हें शुरुआत की थी मैंने यहाँ से कि भाई इसे डिफरेंशिएट करिए, यहाँ m आ जाएगा, फिर इसे m की वैल्यू यहाँ से निकालिए, इसमें रख दीजिए। मैं डिफरेंशियल इक्वेशन बना के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर m की वैल्यू यहाँ से निकालिए तो m की वैल्यू आएगी y अपॉन एक्स, फिर इसके अंदर रख दीजिए तो dy dx की वैल्यू हो जाएगी y अपॉन एक्स ही आ गई। तो जो ये बनाई है ये, ये वाली, ये कहलाती है डिफरेंशियल इक्वेशन। मैंने सिखा चुका हूँ। अगर कोई बच्चा सीधा इस पर आ रहा है, नहीं पहले उसे डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी आनी चाहिए, वो सिर्फ वीडियो को जरूर देखिए। तो ये कहलाती है डिफरेंशियल इक्वेशन इस वाली की। तो ये क्या कहलाएगा, ये, ये कहलाएगा सॉल्यूशन इसका। क्यों कहलाएगा सॉल्यूशन? क्योंकि इसमें y की जगह यहां रख के देखो mx और यहां y की जगह mx, दोनों साइड सेम आ जाएंगे। इसका मतलब ये इसका सॉल्यूशन है क्योंकि सेटिस्फाई कर रहा है। अब ये सॉल्यूशन जो है ये भी दो टाइप के हैं फिलहाल तो, एक है जनरल सॉल्यूशन और एक है पर्टिकुलर सॉल्यूशन। यहां पे लिखा मैंने जनरल सॉल्यूशन, ये तीन नाम है इसके, जनरल सॉल्यूशन कह दीजिए, कंप्लीट सॉल्यूशन बोल दीजिए या प्रीमिटिव कह दीजिए, तीनों नाम को ध्यान रखना। ठीक, ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर जो कांस्टेंट हो, पैरामीटर जो हो, उतने हो जितने ऑर्डर की वो डिफरेंशियल इक्वेशन हो। अब देखो ये कितने ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन है, ऑर्डर तो याद होगा तुम्हें, ऑर्डर का मतलब है हाईएस्ट डेरिवेटिव। हाईएस्ट डेरिवेटिव कितना है, डी बाई डी एक्स एक, डिग्री कितनी है इसकी, डिग्री भी एक है क्योंकि इसकी पावर वन है। तो ये एक ऑर्डर एक डिग्री की इक्वेशन है। तो इसका ऐसा सॉल्यूशन जिसमें एक ही कांस्टेंट आए, तो इसमें एक ही तो कांस्टेंट है एम, तो ये कहलाएगा इसका जनरल सॉल्यूशन। मतलब जितने ऑर्डर की वो डिफरेंशियल इक्वेशन होगी, अगर दो ऑर्डर की है तो उसके सॉल्यूशन के अंदर दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट या पैरामीटर होने चाहिए। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं यहां पर, तो y equal to m x क्या है, y equal to m x is general solution किसका, ऑफ इक्वेशन नंबर थर्ड का, इक्वेशन नंबर थर्ड, इस वाली थर्ड का। ठीक है, तो ये होता है जनरल सॉल्यूशन। अब बात करते हैं दूसरे सॉल्यूशन की, जिसे बोलते हैं पर्टिकुलर सॉल्यूशन। अब पर्टिकुलर सॉल्यूशन कह दीजिए या कह दीजिए इंटीग्रल भी बोल देते हैं इसे। अब ये होता क्या है, हिंदी में कहते हैं विशिष्ट हल। अब जैसे तुमने अभी बताया कि y equal to m x क्या था, ये जनरल सॉल्यूशन था। अगर मैं इसमें m की कोई विशेष वैल्यू भर दूं, या तो वो खुद का है या मैं अपने पास से ले लूं। अगर मैंने m की वैल्यू मैंने इसके अंदर वन पुट करी M की वैल्यू वन रखी तो y इक्वल टू जो x होगा ये ये इससे बना है m की एक विशेष वैल्यू रखने पर, तो इसे ही बोलते हैं हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन। तो यही कहलाएगा इज कॉल्ड पर्टिकुलर सॉल्यूशन। अगर m की वैल्यू मान लीजिए किसने टू रख दी तो हाँ, तो बिल्कुल सही बात है, तो दूसरा पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिल जाएगा। इस तरह से हम इसके, इसके द्वारा बहुत सारे पर्टिकुलर सॉल्यूशन बना सकते हैं m की वैल्यू चेंज कर करके। तो नाम से ही आएगा पर्टिकुलर, विशेष सॉल्यूशन, जो जनरल सॉल्यूशन से बनाया गया हो m की कोई विशेष वैल्यू रखकर। सपोज करो अगर कि कोई क्वेश्चन तुम्हें ऐसा दे दिया गया y इक्वल टू ए ई की पावर टू एक्स प्लस के बी ई साइन एक्स, कहा गया ये किसी डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन है और इसमें दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है ए और बी, ठीक है। तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन बना के दिखाओ, तो बस तुम पुट कर देना ए की जगह मान लीजिए वन, बी की जगह जीरो, तो y इक्वल टू क्या बन जाएगा ए की पावर टू एक्स। तो ये उसी डिफरेंशियल इक्वेशन का पर्टिकुलर सॉल्यूशन होगा जिसका ये जनरल सॉल्यूशन था। मैं ये नहीं कह रहा कि ए की वैल्यू बनी रखनी ना, ना कुछ भी जो तुम्हारे जी में आए ये अब खुद देगा, तो भी ये रख के बनाइए तो अपने आप रख देना जो देगा वो, तो उसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। अब बात उठती है यहाँ पर ये जनरल सॉल्यूशन या पर्टिकुलर सॉल्यूशन बनाए कैसे जाते हैं, बात तो ये आएगी ना। अब यहाँ ध्यान से समझना, हम पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं डिफरेंशियल इक्वेशन का, और यहाँ पर जो हम डिफरेंशियल इक्वेशन को सोल्व करना सीखेंगे उनके अलग-अलग मेथड है, क्योंकि कब सभी डिफरेंशियल इक्वेशन एक मेथड से सोल्व नहीं होती हैं। तो पहला जो हमारा चैप्टर है उसका नाम है कि वे डिफरेंशियल इक्वेशन जिनके अंदर एक ऑर्डर एक डिग्री के ही क्वेश्चन आएंगे, तो पहले हम उनको सोल्व करना सीखेंगे। ऐसे क्वेश्चन जिनका ऑर्डर भी एक होगा और डिग्री भी एक होगा, उनको भी सोल्व करने के बहुत सारे मेथड हैं, ये भी एक मेथड से सोल्व नहीं होंगी। कौन कौन से मेथड है वो भी सीखेंगे, लेकिन पहले सुन लीजिए कि भाई इस चैप्टर में हम कौन कौन से किस किस टाइप के डिफरेंशियल इक्वेशन सीखेंगे सोल्व करना। तो जैसा कि ये मैंने एक इक्वेशन लिखी d y d x plus के y equal to cot x, ये एक मैंने डिफरेंशियल इक्वेशन लिखी। कोई पूछने लगा इसका ऑर्डर बताइए, तो सबको पता ऑर्डर का मतलब हाईएस्ट डेरिवेटिव, तो हाईएस्ट डेरिवेटिव बड़े से बड़ा अवकलज कितना है, ये है कितने ऑर्डर का, एक ऑर्डर का, तो इसका ऑर्डर एक है। अब कोई पूछता है डिग्री बताइए, तो डिग्री होती है हाईएस्ट डेरिवेटिव की, इसकी पावर कितनी है, वन है, तो वन है। तो इस पूरे चैप्टर के अंदर केवल इस टाइप के ही क्वेश्चन होंगे, इसमें तुम्हें कहीं पर भी डी टू वाई नहीं लिखा हुआ दिखाई देगा, ऐसा नहीं लिखा हुआ दिखाई देगा d two y d x square plus के डी वाई डी एक्स, ऐसे क्वेश्चन नहीं होंगे इस पूरे चैप्टर में, इस टाइप के क्वेश्चन नहीं होंगे। बस क्वेश्चन होंगे तो ऐसे होंगे, एक ऑर्डर एक डिग्री के। अब इनको सोल्व करने के लिए भी हमें यहाँ पर काफी सारे मेथड सीखने होंगे। तो जिसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट बड़ा मेथड है जो तुमने बी एस इंडोस में ट्वेल्थ में भी सीखा होगा, जिसे बोलते हैं वेरिएबल सेपरेबल करना।
चर राशियों का पृथक्करण करना, अलग अलग कर देना, dx के साथ में x वाले, dy के साथ में y वाले, उसी मेथड को हम यहाँ पर सीखेंगे। फिलहाल तो वैसे तुमने पढ़ रखा है ये ट्वेल्थ में, फिर भी मैंने यहाँ पर लिख दिया पृथक्करण चर वाले अवकलन समीकरण, ये कह दीजिए differential equation with variable separable. अब ये वेरिएबल सेपरेबल का मतलब क्या है? चर राशियों को सेपरेट कर देना, अलग अलग कर देना। जैसे एक छोटी सी एग्जांपल देखिए, कोई बच्चा है, कोई बच्चा है और उसको तुमने बहुत सारी बॉल दे दी, बॉल दे दी, और बॉल कुछ रेड है और कुछ मान लीजिए ब्लैक है, रेड ब्लैक ऐसे ही बिखरी पड़ी हैं, ठीक है। उससे क्या है, वो बच्चे से अलग अलग छांट दे, तो उसका मतलब समझ जाएगा वो तुम कि रेड वाली एक साइड में करनी है और ब्लैक वाली एक साइड में करनी है, तो वो सेपरेट कर रहा है एक से अलग अलग। तो बस यही काम हमें करना है यहाँ पर, हमें dx के साथ में x वाले, dy के साथ में y वाले, उसे बोलते हैं वेरिएबल सेपरेट करना। मतलब जो भी हमें इक्वेशन दी गई होगी तो उस इक्वेशन को हमें इस फॉर्म में लिखना होगा, dx के साथ में x वाले लाइए, dy के साथ में y वाले लाइए, तो इसी को बोलते हैं वेरिएबल सेपरेट करना। तो ये मेथड कहता है कि सबसे पहले तुम ये काम करिए, dx के साथ में x वाले, dy के साथ में y वाले लाइए, फिर उसको इंटीग्रेट कर दीजिए, और इंटीग्रेट करने के बाद एक कांस्टेंट जोड़ दीजिए। अब कांस्टेंट इसमें c जोड़िए, log c जोड़िए, tan c जोड़िए, वो तुम्हारी मर्जी होगी। अब tan c क्यों जोड़ते हैं, log c क्यों जोड़ते हैं, वो इसलिए जोड़ते हैं जिससे कि इसका आंसर देखने में अच्छा लगे। अगर ज्यादा log आ रहे हैं तो log c जोड़ दीजिए, ज्यादा tan दिखाई दे रहे हैं tan c जोड़ दीजिए, तुम्हें log दिखाई दे रहे हैं और तुम्हें log नहीं जोड़ना मत जोड़िए, सिंपल c जोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आंसर तुम्हारी किताब से जरूरी नहीं है कि फिर मैच करे, थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं, उसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। तुम्हारा इंटीग्रेशन सही होना चाहिए, कांस्टेंट तुम कैसे भी जोड़ दीजिए कोई दिक्कत नहीं होती। कांस्टेंट इसलिए जोड़ जाते हैं जिससे कि देखने में आंसर अच्छा लगे, बस, और कोई वो नहीं है उसका जो है। तो ये है वेरिएबल सेपरेबल। पहले एक तो मैं इसमें छोटी सी बात बताता हूँ, मैं तुम्हें हल्की सी ध्यान देने वाली बात है, दिमाग में आ जाए तो बड़ी अच्छी बात है, ना आए तो, तो भी कोई बात नहीं है। यहाँ पे ध्यान दो, देखिए हम कहते हैं कि भाई डी डी एक्स ये क्या चीज है, और यहां लिखते हैं वाई। ये वाई तो हमारा कहलाता है डिपेंडेंट वेरिएबल, पढ़ा होगा तुमने, और नीचे वाला कहलाता है जिसके रेस्पेक्ट में करते हैं उसे बोलते हैं हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक। यहां पर इसका मतलब क्या होता है कि जो y है, y को हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं x के रिस्पेक्ट में, तो ये पूरा का पूरा एक संकेत होता है, एक नोटेशन होता है, एक सिंबल होता है। ये इसके दो पार्ट नहीं होते, बीच में बटे नहीं होता, डिवाइड नहीं होता ये कि d ओवर डी एक्स, ना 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 ना, हम बोलते जरूर हैं लेकिन ये एक नोटेशन है पूरा का पूरा, ठीक है। तो फिर इसको ऐसा क्यों करा गया, अलग अलग कर दिया गया? हाँ यही बताना था यहाँ पर। लेबनिज ने कहा भाई है तो ये एक नोटेशन, लेकिन यदि तुम थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए ऐसा मान लो, एक मिनट के लिए बच्चों ये गायब हो गया, मैं वापस आता हूं उस पर। हाँ उसने कहा कि अगर तुम ऐसा मान लो थोड़ी देर के लिए कि ऊपर वाला नंबर अलग है और नीचे वाला अलग है, कहने का मतलब इसे अपॉन मान लो, बटे मान लो इसे। अगर तुम इसे बटे मान लेते हो तो फिर तुम ऐसा कर सकते हो, dx के एक साइड में dy के एक साइड में ऐसा ला सकते हो, और लाने के बाद वो आराम से सोल्व हो जाएगा। तो उसने कहा ये एज्यूम करना, तो मानना है इसको अलग अलग। लेबनी ने कहा ये कि dy को अलग कर लीजिए, dx को अलग कर लीजिए और फिर उसको अलग अलग सेपरेट कर दीजिए। कोई सेपरेट तभी तो पाएंगे। अगर जब ये इससे जुड़ा हुआ है तो तुम दो भागों में तोड़ो कैसे, तोड़ नहीं सकते। तो लेबनी ने कहा थोड़ी देर के लिए ये मान लीजिए कि ये दोनों नंबर अलग अलग है, फिर वेरिएबल सेपरेट कर लेना। ठीक है, अब एक क्वेश्चन करके दिखाता हूं तुम्हें, तब उसके बाद करेंगे। देखिए हमारे पास सामने क्वेश्चन ये है, एक मिनट बच्चों, ये रहा क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चन हमारे यहाँ पर solve the following differential equation. अब हम यहाँ पर देखो पूरे क्वेश्चन में ध्यान से देखो, dy आ रहा, dx आ रहा, d2y तो नहीं आ रहा, इसका मतलब ये एक ऑर्डर की है, d2y नहीं है dy है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को तुम्हें पहचानना आना चाहिए कि किस चैप्टर क्वेश्चन है। तो एक ऑर्डर का है, पावर देखिए इसकी कोई पावर नहीं है, कहने वाला वन पावर है, तो ये एक ऑर्डर एक डिग्री क्वेश्चन है। तो इसको सोल्व करने का सबसे पहला मेथड है वेरिएबल सेपरेट करना। अब ध्यान सुनना, वेरिएबल सेपरेट करना, देखो यहाँ dx है, यहाँ dx है, तो यहाँ dx है, ये पूरे x के होने चाहिए, लेकिन यहाँ y आ रहा, तो हम डिवाइड कर देंगे y से। लिख देता हूं मैं डिवाइडेड बाय y। जब मैं y से डिवाइड कर दूंगा तो y कट जाएगा, y इसका इधर यहाँ पहुंच जाएगा। और यहाँ देखना dy के साथ में क्या आ रहा है, यहाँ x भी आ रहा, होने चाहिए dy के साथ में y वाले, तो यहां से x से डिवाइड कर दो, तो डिवाइड कर दीजिए y इंटू एक्स से, इससे डिवाइड कर दीजिए पूरे को, तो डिवाइड कर तो ही ये वेरिएबल सेपरेट हो जाएंगे। देखो क्या बन जाएगा, वन प्लस एक्स और यहाँ पर dx और बटे में क्या जाएगा, x आ जाएगा, और यहाँ पर वन माइनस वाई अपॉन में आ जाएगा y और यहाँ dy और इक्वल टू क्या आ गया, जीरो। ये हो गया वेरिएबल सेपरेट। कुछ लोग ऐसे समझाते हैं कि भाई dx का घर इक्वल के एक साइड में बनाओ और dy का घर दूसरी साइड में बनाओ, जैसे कि dx कोई परिवार है, dy वाला दूसरा है, उसके बच्चे यहाँ लिखे जाएंगे और dx के बच्चे यहाँ लिखे जाएंगे। तो dx के बच्चे इसके जैसे जिनमें x होगा, तो कौन कौन से, ये वाले। तो थोड़ी देर के लिए मैं जो बच्चे पढ़ाते हैं पढ़ाने वाले वो उसकी तरह से बताता हूं मैं एक मिनट के लिए, वरना जैसे मैंने करा है वैसा कर लेना। यहाँ ध्यान देना, वो क्या कहते हैं कि पहले इस टर्म को एक साइड में लिखो, क्या है, वन प्लस एक्स वाई और डी एक्स, और इस पूरी टर्म को उधर उठा कर जाओ, तो ये कर लेते हैं वन माइनस वाई और पीछे है एक्स और डी वाई, वो ऐसा करते हैं। फिर कहते हैं क्या, अब छांटो यहां से, यो एक्स वाला इधर लाओ, वाई वाला उधर ले जाओ, तो ऐसा कर लीजिए one plus x upon x और डी एक्स और minus one minus y upon y और डी वाई, ये हो गया वेरिएबल सेपरेबल।
तो ये और ये बात अलग थोड़ी है, एक ही तो बात है, कैसे कर लो। अब यहाँ पर देखो, अब उसने कहा इंटीग्रेट कर दो, ये हो गया वेरिएबल से इंटीग्रेट करो। तो इंटीग्रेट करना बस ध्यान रखना, डिफरेंशियल इक्वेशन में इंटीग्रेशन करना जरूर आना चाहिए। ज्यादा मुश्किल इंटीग्रेशन नहीं है, बहुत सिंपल सिंपल है। हम जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा साथ साथ में इंटीग्रेशन बताते रहेंगे, ठीक है। इसको अलग अलग लिखो, तो वन अपॉन एक्स, अब प्लस क्या हो जाएगा वन, अब ये इंटीग्रेशन आराम से हो जाएगा। यहाँ भी ऐसे लिख दो वन अपॉन वाई और माइनस के वाई और पीछे कितना डी वाई। अब एक कांस्टेंट जोड़ना, अब सिंपल सी जोड़ दीजिए। अभी तुम्हें एहसास नहीं हो रहा क्या जुड़ेगा, तो कोई बात नहीं, अभी जगह छोड़ दीजिए, खाली जगह छोड़ दो नहीं। अब इंटीग्रेट करो यहाँ पर, वन अपॉन एक्स का क्या होता है लॉग एक्स, वन का एक्स, इसका लॉग वाई, इसका माइनस के, एक मिनट के यहाँ वन बचेगा ना, वन, ये हो जाएगा वाई और इक्वल टू, अब तुम्हें दिखा दे रहा ज्यादा लॉग वाले आ रहे हैं तो लॉग सी जोड़ दो, जरूरी नहीं कि उधर ही जोड़ो ना, इधर जोड़ दो लॉग सी, कहीं जोड़ दीजिए कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसा लॉग सी चल गया तुम्हें पता, तो लॉग सी ऊपर से लिख दो, ये लिख दिया। जब भी तुम इंटीग्रेट करो तभी एकदम कांस्टेंट जोड़ना तुम्हें, बस जी। अब इसको थोड़ा सा सुंदर लगाने के लिए, बस सुंदर तुम जानते हो लॉग वाले एक साथ इकट्ठे कर सकते हो। जैसे लॉग लॉग के इस साइड में ले आओ, ये रहा लॉग एक्स का, ये रहा लॉग वाई का, वो रहा लॉग सी का, इधर ले आओ, बाकी सब उधर फेंक दो। वाई वाला ये रहा, एक्स वाला उधर जाएगा, ये रहा। लॉग का रूल तुम्हें पता होगा, जो प्लस वाले होते हैं वो इंटू में जाते हैं, जो माइनस वाले होते हैं वो बटे में जाते हैं। तो यहाँ पर तुम इकट्ठा कर सकते हो, x इंटू वाई अपॉन कितना जाएगा c equal to y minus x. अब देखो ये आंसर देखने में थोड़ा अच्छा लग रहा है। एक मिनट बच्चों, ये कहां से आ गया, अरे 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 अरे, ये ध्यान दीजिए, ये आ गया। अब इसे और अच्छा लगाना तो लॉग हटा दीजिए। तुम्हें पता होगा जब लॉग हटाते हैं तो क्या होता है, x minus y upon c equal to हो जाएगा e की पावर y माइनस एक्स, तो ये पहुंच जाएगा y माइनस एक्स। तो ये और देखने में अच्छा लग रहा, ऐसा कर दीजिए c e की पावर y माइनस एक्स, ये रहा। अब यहाँ पे ध्यान देना एक बात, जैसे तुमने लॉग सी जोड़ा उधर उस साइड में जोड़ा, अगर तुम लॉग सी इस साइड में ऐड करते तो यहाँ प्लस लॉग सी आता, अब प्लस लॉग सी आता तो लॉग के नियम से प्लस वाला इंटू में जाता, बस सी ऊपर रहता, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तुम कहीं भी जोड़ दीजिए उसका कोई दिक्कत नहीं है, नंबर कोई नहीं काटेगा, मार्क्स कोई नहीं काटेगा, बिल्कुल सही मार्क्स होंगे तुम्हारे। बस तुम्हारा किताब सा आंसर में थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है। जैसा सी अब यहाँ इंटू में आ गया, अगर तुम इधर लिखते तो सी अपोन में जाता, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर सी वन अपोन में जा रहा है तो उसको नया कांस्टेंट डाल दीजिए सी वन, तो वो इंटू में जाएगा अपने आप ही, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो बहुत लुल्लू क्वेश्चन है, कोई ऐसा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बस तुम्हें हल्का सा इंटीग्रेशन करना आना चाहिए। ठीक है बच्चों, अगली वीडियो में फिर और प्रॉब्लम करेंगे हम इसकी सोल्व जो है। ठीक, थैंक यू बच्चों।